तो दोस्तों, अगर मैं आपसे कहूँ कि चौदह हज़ार पाँच सौ रुपया में डी डी आर फोर का six G B RAM plus एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल मेमोरी, ये भी U F S two point O plus sixty four megapixel का रेयर कैमरा और थर्टी टू मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा और साथ में सिक्स थाउजेंड एम ए एच की लिथियम पॉलीमर की बैटरी, ना कि लिथियम आयन की, वो भी फिफ्टीन वाट फास्ट चार्जिंग के साथ, और आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले वो भी फुल एच डी प्लस रेजुलेशन में मिलता है, तो आप कहेंगे कि मैं किसी चाइनीज़ फ़ोन की बात कर रहा हूँ, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है। सैमसंग ने F41 mobile के साथ ये कमाल करके दिखाया है और बिग बिलियन डे सेल के समय मैंने इसे चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये में ख़रीदा है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग इस फ़ोन की Unboxing करेंगे, इसका प्रोडक्ट ओवरव्यू करेंगे और इसके ईच एंड एवरी स्पेसिफिकेशन का इन डेप्थ एनालिसिस भी करेंगे। मैं हूँ अविनाश, स्वागत है मेरे चैनल में। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इस चैनल पे मैं जिस प्रोडक्ट की भी वीडियो बनाता हूँ उसे मैं अपने पर्सनल यूज़ के लिए ख़रीदता हूँ और ख़रीदने से पहले मैं उस पर बहुत सारा रिसर्च करता हूँ ताकि मुझे मेरे बजट में उस सेगमेंट का बेस्ट प्रोडक्ट मिले। यही कारण है कि जो प्रोडक्ट रिव्यू मैं आपको देता हूँ वो टोटली ऑनेस्ट और अनबायस्ड होता है और वो टोटली मेरे रिसर्च, प्रोडक्ट ओवरव्यू और लॉन्ग टर्म यूसेज के ऊपर बेस्ड होता है। दोस्तों, मैंने इसे फ्लिपकार्ट के बिग बिलियन डे सेल के दौरान ख़रीदा था और यहाँ आप देख सकते हैं मेरा ये जो है वन ट्वेंटी एट जी बी वाला वेरिएंट है और मुझे इसका प्राइस चौदह हज़ार पाँच सौ पड़ा था, जबकि एक्चुअल में यहाँ आप देख सकते हैं इसका प्राइस सोलह हज़ार पाँच सौ है। बिग बिलियन डे के दौरान इस पर एस बी I card के ऊपर एक टेन परसेंट का डिस्काउंट और एक एडिशनल डेबिट कार्ड यूज़ करने से और हज़ार रुपये का डिस्काउंट था, जिसके चलते मुझे ये प्राइस पड़ा है। तो चलिए फटाफट इसकी Unboxing कर लेते हैं। दोस्तों, नॉर्मली फ्लिपकार्ट के बिग बिलियन डे सेल के दौरान दिए गए order big billion day sale ख़त्म होने के बाद ही डिलीवर होते हैं, लेकिन सरप्राइजिंगली इस बार मैंने जिस प्रोडक्ट की भी ऑर्डर दी है तो वो इवन ये पर्टिकुलर ये मोबाइल मुझे दो दिन के अंदर ही डिलीवर हो गया था। अब यहाँ आप देख सकते हैं ये प्लास्टिक पॉच में था जिसमें फ़िलहाल और कुछ नहीं, इसे मैं साइड में रखता हूँ। और यहाँ पर प्रोटेक्शन के नाम पर फ्लिपकार्ट ने सिर्फ ये दिया, इसे भी साइड में रखता हूँ। तो यहाँ पर ये फाइनली आप इसका बॉक्स देख सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं इसके बॉक्स पर क्या मेंशन किया हुआ। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर प्राइस इसका ऑलमोस्ट ट्वेंटी वन थाउजेंड का दिखाया है। कंटेंट में आपका मोबाइल इजेक्शन पिन, केबल और एडेप्टर है। दूसरी साइड में हम लोग देख लेते हैं, इस साइड में यहाँ पर कुछ नहीं लिखा हुआ है। यहाँ पर इस मोबाइल के I am I number और चूँकि मैंने इसे Fusion Blue कलर में ऑर्डर दिया है, जैसा कि मैंने आपको बताया सिक्स जी बी और one twenty eight G B internal memory का वेरिएंट है। यहाँ पर भी फिलहाल कुछ नहीं है। बैक साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पर जो मेन इसका हाईलाइट है 64 मेगापिक्सल का कैमरा है, 6000 एम एच की इसमें बैटरी आपको मिलती है और सुपर एमोलेड डिस्प्ले है जो कि सैमसंग का एक सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है। स्क्रीन साइज़ यहाँ पर आपको दिया गया है उसी तरह और यहाँ पर वेट दिखाया गया है कि 191 ग्राम है, तो जो कि 6000 एम एच की बैटरी होने पर भी इसका वेट कंपेरेटिवली बहुत ही कम है। तो चलिए आप बॉक्स को खोल के देख लेते हैं। दोस्तों हाँ, आज की डेट में जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि ये चाइनीज़ प्रोडक्ट है या नहीं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मेक इन इंडिया प्रोडक्ट है। और चूँकि हम लोग को जैसे कि पता है कि सैमसंग का वर्ल्ड का जो लार्जेस्ट प्लांट है वो नोएडा में बनाया गया है और वहीं पर ये मोबाइल को मैन्युफैक्चर किया गया है। तो ये रहा इसका मोबाइल। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इसके कंटेंट को निकालते हैं। तो दोस्तों ये रहा मोबाइल। तो फिलहाल इसे हम लोग साइड में रखते हैं, कंटेंट में देख लेते हैं। ये केबल मिलता है जो कि एक सी टाइप केबल है। तो दोस्तों ये इसका चार्जर है, जहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक 15 वाट का फास्ट चार्जर है। यहाँ पर इसका सिम इजेक्शन टूल है और इस बॉक्स के अंदर हम लोग देख लेते हैं क्या कंपनी इसके साथ कोई बैक कवर देती है या नहीं। तो फ़िलहाल तो दोस्तों मुझे इसमें किसी भी तरह का बैक कवर नहीं मिल रहा है। तो ये सारे पेपर वर्क्स हैं, इसे भी मैं साइड में रखता हूँ। और अब चलिए आते हैं मोबाइल के पास। तो मोबाइल के प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पर कंपनी ने एक लेयर लगा के दिया है, जिसे हम लोग इससे निकाल लेते हैं। तो दोस्तों ये आ गया हमारा मोबाइल फ़ोन बाहर। जैसा कि आप देख सकते हैं इसका जो कलर है ये Fusion Blue है, तो ऊपर में कलर थोड़ा लाइट है और बॉटम की तरफ जाते हुए कलर थोड़ा डार्क हो जाता है। और यहाँ पर सैमसंग की ब्रांडिंग दी गई है, यहाँ पर इसके सारे डिटेल्स दिए गए हैं और सामने में आप देख सकते हैं। तो दोस्तों एक चीज़ जो यहाँ पे गौर करने वाली बात है कि इस मोबाइल के ऊपर कोई भी प्रोटेक्टिव फिल्म नहीं दी गई है, जो कि नॉर्मली आजकल हर मोबाइल फ़ोन में आपको मिल जाता है। तो आपको ऑब्वियसली इसे स्क्रैच से अगर बचाना है तो इसके ऊपर एक प्रोटेक्टिव फिल्म या फिर आपको एक टेम्पर्ड ग्लास लगवाना होगा। तो चलिए इसे आप फर्स्ट जल्दी से पावर ऑन कर लेते हैं। तो दोस्तों ये जो सैमसंग का F41 सीरीज़ है ये टोटली ऑनलाइन में मिलने वाला सीरीज़ है और ये प्राइस और फीचर के हिसाब से इसे बहुत ही एग्रेसिवली सैमसंग ने मार्केट में लॉन्च किया है। और देखने में ये आपको सैमसंग का एम थर्टी वन या एम थर्टी वन एस की तरह बिल्कुल लगता है। इवन सरप्राइजिंगली मैंने जब इसके साथ इसका बैक कवर ऑर्डर किया था तो वो सारे बैक कवर और टेम्पर्ड ग्लास जो मैंने ऑर्डर किया वो एम थर्टी वन के साथ भी कंपेटेबल है। तो दोस्तों फ़ोन का सेटअप कंप्लीट हो गया है। अब चलिए जल्दी से इसका एक ओवरव्यू हम लोग ले लेते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे टॉप में एक नॉइज़ कैंसलेशन माइक दिया गया है।
यहाँ पर ये इसका ईयर पीस है। बॉटम में अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर आपको bottom single bottom firing speaker मिलता है। ये इसका यहाँ पर माइक्रोफोन है, टाइप सी चार्जर के लिए पोर्ट दिया गया है और यहाँ पर लकली 3.5 पॉइंट mm जैक भी आपको मिल रहा है। साइड में अगर हम लोग देखें तो ये यहाँ पर वॉल्यूम रोकर्स के बटन दिए गए हैं और ये power on and off button है। इस साइड में अगर देखें तो यहाँ पर ये आपको सिम ट्रे मिल जाता है, इसे हम लोग निकाल कर देखेंगे। और बैक साइड में अगर आप देखें तो यहाँ पर इसका फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है, जिसे मैंने चेक करके देखा, जो कि बहुत ही फास्ट एंड क्विक है। और कैमरा का सेटअप आपको यहाँ पर मिल जा रहा है। दोस्तों इसका जो ये बैक है ये एक्चुअली प्लास्टिक और ग्लास के कॉम्बिनेशन से बनाया गया है, जिसके चलते इसमें फिंगरप्रिंट बहुत ही आसानी से पड़ जा रहा है। प्लस इस पर आपका स्क्रैच भी बहुत आसानी से पड़ जाएगा। तो, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि इसे अगर यूज़ करना है तो एक बैक कवर ज़रूर खरीद लीजिए। अब आइए इसके स्क्रीन की बात करते हैं। तो इस दोस्तों का जो स्क्रीन है वो एक 6.4 इंच का सैमसंग का खुद का बनाया हुआ super AMOLED full HD display है। और हम लोग जानते हैं कि सैमसंग का जो डिस्प्ले होता है वो फुल एचडी डिस्प्ले के सेगमेंट में सबसे बेस्ट क्वालिटी देता है। और ये मैं आपको अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ। प्लस दोस्तों आपको यहाँ पर कॉर्नरिंग गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन मिलता है। और जहाँ तक ब्राइटनेस की बात है, ये 420 निट्स ब्राइटनेस प्रोड्यूस करता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे इन्फिनिटी यू नॉच मिलता है, जहाँ पर आपको इसका सेल्फी कैमरा जो कि 32 मेगापिक्सल का है वो भी मिल जाता है। रिफ्रेश दोस्तों आपको इसमें 16 हर्ट्ज़ का मिल जाता है। और जहाँ तक इसकी बैटरी की बात है तो इसमें आपको और सिक्स थाउजेंड एम एच का एक बहुत ही बड़ा साइज़ का बैटरी आपको मिल रहा है। और सरप्राइजिंगली इतना बड़ा बैटरी होने के बाद भी इसका जो वेट है वो 190 ग्राम ही है। और इसमें आपको इस बैटरी को चार्ज करने के लिए 15 वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिल जाता है। कि मैंने आपको बताया सिक्सटी फोर जी बी और one twenty eight G B दो वेरिएंट पे अवेलेबल है। और दोनों में सिक्स जी बी का आपको D D R four X का रैम मिलता है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। प्लस जो इसका इंटरनल मेमोरी है यो वो U F S two point O को सपोर्ट करता है। प्रोसेसर की बात करें दोस्तों, इसमें आपको सैमसंग का ही अपना बनाया हुआ Exynos nine six double one processor मिलता है, जो कि एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। और इसका क्लॉक स्पीड 2.3 गीगाहर्ट्ज़ और सेकेंडरी क्लॉक स्पीड 1.7 गीगाहर्ट्ज़ पे सेट है। कंपेरेटिवली दोस्तों ये जो प्रोसेसर सैमसंग का है थोड़ा पुराना प्रोसेसर है। सैमसंग अगर चाहता तो इस पर थोड़ा बेटर या स्नैपड्रैगन का कोई प्रोसेसर दे सकता था, लेकिन चूंकि दोस्तों आपने देखा कि ये आपको अराउंड एक सौ अट्ठाईस जी बी का भी वेरिएंट साढ़े चौदह हज़ार में मिल जा रहा है, तो उस प्राइस रेंज पे ये प्रोसेसर बिल्कुल भी आउटडेटेड नहीं है। आप इस पर लाइट से मीडियम गेमिंग भी कर सकते हैं और आपके डे टू डे यूसेज के लिए ये प्रोसेसर आपको बिल्कुल भी निराश नहीं करेगा। आइए दोस्तों अब इसके हम लोग सिम ट्रे को बाहर करके देख लेते हैं। तो दोस्तों इसका ये सिम ट्रे है, जो कि आप देख सकते हैं। यहाँ पे आप दो सिम साथ में एक माइक्रो एसडी कार्ड भी लगा सकते हैं और कंपनी जैसे क्लेम करती है ये पाँच सौ बारह जी बी तक आप इसे एक्सपेंड कर सकते हैं। डस्ट और वाटर प्रूफ के लिए कंपनी ने इसमें कोई भी रेटिंग नहीं दी है और दो इस प्राइस रेंज में इसे एक्सपेक्ट करना भी सही नहीं होगा। दोस्तों चलिए इसका सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें आपको सैमसंग का ही जो अपना वन टच यूआई है उसका वर्जन टू मिलता है। सॉफ्टवेयर अपडेट अभी अवेलेबल है, ये आपका 2.1 हो जाएगा। एंड्रॉयड वर्जन आपको यहाँ पर 10 मिलता है और अगर सिक्योरिटी पैच की बात करें तो इसमें आपको अगस्त 2020 का सिक्योरिटी पैच मिल जाता है। अगर कनेक्टिविटी की बात करें तो यहाँ पे आपको डुअल फोर जी वोल्टी सिम का सपोर्ट मिलता है, ब्लूटूथ 5.0 जो कि लेटेस्ट वर्जन है उसका भी सपोर्ट मिल जाता है, डुअल बैंड वाईफाई का सपोर्ट मिलता है, लेकिन यहाँ पर आपको एन एफ सी का सपोर्ट नहीं मिलता है। साथ में आपको इसमें एफएम रेडियो का भी सपोर्ट मिल जाता है। सेंसर्स की बात करें तो दोस्तों यहाँ इस फ़ोन में सैमसंग ने पर्टिकुलरली सारे ज़रूरी सेंसर्स दिए हैं। नॉर्मली सेंसर 10 से पंद्रह हज़ार की रेंज पे कभी-कभी बहुत सारे इंपॉर्टेंट सेंसर स्किप कर देता है, लेकिन पर्टिकुलर इस फ़ोन में सैमसंग ने किसी भी आ, सेंसर को स्किप नहीं किया है। सार वैल्यू की बात करें तो दोस्तों सैमसंग का SAR value compare to any other Chinese mobile बहुत ही बेटर होता है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसका सार वैल्यू यहाँ पे 0.38 है, जबकि अगर मैं यहीं पे आपको दिखाऊं जो मेरे पास वन प्लस सिक्स का मोबाइल है, यहाँ पर आप अगर सार वैल्यू हेड के देखिए तो 1.2 है, जो कि बहुत ही ज़्यादा है। दोस्तों सैमसंग की बाकी सभी फ़ोन की तरह इसमें आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन मिल जाता है और जैसा कि इसमें आपको पता है कि यहाँ पर अगर आप डायरेक्ट इसके यहाँ पर नोटिफिकेशन पे क्लिक करते हैं तो बिना मोबाइल फ़ोन को अनलॉक किए आप इसके नोटिफिकेशन को पढ़ सकते हैं। साथ में आपको इसमें डबल टैप वेकअप का भी ऑप्शन मिल जाता है। दोस्तों ये बात कर लेते हैं इसके मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस की। तो जैसा कि आपको पता है कि इसमें एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले आता है, तो मैं आपको यहाँ पे दिख, अगर दिखाऊं तो टिल्ट करके तो आप देख सकते हैं मैंने इस फ़ोन को पूरी तरह से टिल्ट कर दिया है। व्यूइंग एंगल इसका बहुत ही परफेक्ट है, आपको किधर से भी आप देखिए आपको कलर और सैचुरेशन का कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। अब मैं इस वीडियो को आपको प्ले करके दिखाता हूं ताकि आपको और बेटर आइडिया हो सके।
माइक्रोफोन की भी हम लोग टेस्टिंग करेंगे। मैं हूं अविनाश, स्वागत है मेरे इस चैनल में। चलिए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों जहाँ तक इसके पिक्चर क्वालिटी की बात है, वीडियो व्यूइंग है, वो तो आपको परफेक्ट मिलने वाला है, लेकिन जो इसका स्पीकर साउंड सिस्टम वो एक सिंगल बॉटम फायरिंग स्पीकर मिल रहा है, जिसके चलते साउंड उतना लाउड नहीं है लेकिन सफिशिएंट है आपके किसी भी तरह के वीडियो, मूवीज़ या स्पोर्ट्स देखने के लिए। आइए इसके कैमरा की बात कर लेते हैं। तो दोस्तों जो इसका प्राइमरी कैमरा है ये 64 मेगापिक्सल का सैमसंग का खुद का डेवलप किया हुआ जी डब्ल्यू वन सेंसर है, जो कि 1.8 एपर्चर के साथ में आता है। जो दूसरा कैमरा है वो एक अल्ट्रा वाइड कैमरा है जो कि 8 मेगापिक्सल का है और इसका 123 डिग्री फील्ड ऑफ व्यू है। थर्ड कैमरा जो है ये एक डेप्थ कैमरा है जो कि 5 मेगापिक्सल का आता है और इसे माइक्रो शॉट लेने के लिए कोई भी कैमरा अलग से नहीं दिया गया है। जहाँ तक स्टेबलाइजेशन की बात करें तो इसमें जो अभी तक मैंने सर्च किया है इसमें ओ I S का सपोर्ट तो नहीं मिलता है, लेकिन हाँ आपको इसमें ई I S का सपोर्ट मिल जाता है।
दोस्तों, इसका जो सेल्फी कैमरा है वो 32 मेगापिक्सल का है और ये एक फिक्स्ड फोकस कैमरा है और पिक्सल बाइनिंग टेक्नोलॉजी को यूज़ करके इसे यहाँ पर 8 मेगापिक्सल पे डिफ़ॉल्ट सेट किया हुआ है और उसी तरह 64 मेगापिक्सल को बाय डिफ़ॉल्ट 16 मेगापिक्सल में सेट किया गया है। तो आइए इसके कैमरा को हम लोग ओपन करके देख लेते हैं। दोस्तों, इसके कैमरे के ऊपर मैं अलग से एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा, फिलहाल अभी इसका एक क्विक ओवरव्यू ले लेते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, इसमें लाइव फोकस अर्थात पोर्ट्रेट मोड, फ़ोटो, वीडियो और वीडियो के अलावा अगर मोड में यहाँ पर देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर pro mode, panorama mode, food mode, night mode भी आपको मिलता है और super slow motion, slow motion और हाइपरलैप्स, ये सारे मोड यहाँ पे मिल जाते हैं। जल्दी से इसके जाके हम लोग सेटिंग में देख लेते हैं। तो सेटिंग में यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक सीन ऑप्टिमाइज़र दिया गया है, प्लस यहाँ पर आ जाते हैं रेयर। तो रेयर वीडियो में अगर हम लोग यहाँ देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आप 4K plus full HD video दोनों शूट कर सकते हैं, लेकिन जो फ्रेम रेट मैंने अभी तक इसका पता किया है वो मैक्सिमम 30 फ्रेम पर सेकेंड ही हो सकता है, जो कि यहाँ पर मेंशन नहीं किया गया है। फ्रंट कैमरा में भी हम लोग जल्दी से देख लेते हैं तो यहाँ भी रेजोल्यूशन जो है फुल एच डी और 4K दोनों वीडियो आप यहाँ पर शूट कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर एच डी आर का भी सपोर्ट आपको मिल जाता है और फ़िलहाल क्विक सेटिंग में इतना ही है। तो दोस्तों चलिए इसका कुछ फ़ोटो सैंपल भी हम लोग निकाल के देखते हैं कि फ़ोटो कैसा आता है। तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, इसे मैं जूम करके देखता हूँ कि इसका जूम की कैपेबिलिटी कैसी है। तो यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं मैक्सिमम जूम यहाँ पर एट एक्स का है और चूँकि जैसा कि आपको पता है, मैंने आपको बताया कि पिक्सल बाइनिंग टेक्नोलॉजी के हेल्प से ये 64 मेगापिक्सल में बाय डिफ़ॉल्ट ये सेट रहता है, तो जिसके चलते आपको जूम करने से भी टेक्नोलॉजी को पिक्चर की क्वालिटी लूज़ नहीं होती। यहाँ पर ये अल्ट्रा वाइड मोड पे अभी फ़िलहाल चला गया है। तो दोस्तों आपके सहूलियत के लिए मैं इसका कुछ सैम्पल फ़ोटो इस वीडियो में डाल देता हूँ। सबसे पहले इसके सेल्फी कैमरा के सैंपल को देख लेते हैं। पहला फ़ोटो ये बिना किसी ब्यूटी मोड का क्लिक किया गया है, दूसरा फ़ोटो को ब्यूटी मोड के साथ क्लिक किया गया है और ये तीसरा photo beauty mode plus portrait mode दोनों को ऑन करके एक साथ खींचा गया है। ये फ़ोटो 64 मेगापिक्सल प्राइमरी सेंसर से खींचा गया है, जिसे बिना कोई इफेक्ट को अप्लाई किया गया है। इसे ब्यूटी मोड को ऑन करके क्लिक किया गया है और ये तीसरा फ़ोटो पोर्ट्रेट मोड में क्लिक किया गया है और जो फ़ोटो आप ये देख रहे हैं ये वाइड एंगल मोड में शूट किया गया है और इसे एट एक्स जूम करके मैक्सिमम जूम में क्लिक किया गया है। दोस्तों इसमें कोई माइक्रो सेंसर नहीं दिया गया है, लेकिन आप 8 सेंटीमीटर तक क्लोज जाकर भी बहुत ही खूबसूरत क्लोज शॉट ले सकते हैं और ये मैंने खुद टेस्ट करके भी देखा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मेरी बेटी है, जिसे ये नॉर्मल मोड, पोर्ट्रेट मोड और ये वाइड एंगल में ये सारे फ़ोटो क्लिक किए गए हैं।
तो चलिए इसका सेल्फी कैमरा हम लोग ऑन करके देख लेते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसका 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा आता है और ये एक फिक्स फोकस कैमरा है और पिक्सल बाइनिंग टेक्नोलॉजी की वजह से 8 मेगापिक्सल पे बाय डिफ़ॉल्ट सेट रहता है। दोस्तों जब मैं इस फ़ोन को खरीदने का सोच रहा था तो मैंने इस पर बहुत सारा रिसर्च किया। रिसर्च करने के बाद मुझे एक चीज़ पता चली कि बहुत सारे रिव्यूअर ने कहा कि सैमसंग ने इस फ़ोन को लॉन्च ही क्यों किया, इसकी ज़रूरत की क्यों है, क्योंकि इस टाइप का फ़ोन इस स्पेसिफिकेशन से मिलता जुलता ऑलरेडी सैमसंग के रेंज में बहुत सारा फ़ोन है, जैसे कि सैमसंग का M thirty S, M thirty one, M thirty one S, M twenty one और ए फिफ्टी वन और ए फिफ्टी एस। और ये बात बहुत हद तक सही भी है क्योंकि ये सारे फ़ोन में जो इस फ़ोन में जो सैमसंग का Exynos nine six double one processor आता है वही मिलता है। और ए सीरीज़ को अगर छोड़ दें तो एम सीरीज़ में आपको छः हज़ार एम एच की बैटरी भी मिलती है, सुपर एमोलेड का सेम इसमें भी डिस्प्ले मिलता है। तो इसकी ज़रूरत क्या थी? तो दोस्तों मैं मानता हूँ कि इसकी ज़रूरत थी, क्योंकि यही वो पॉलिसी है जिसे अपना कर आज की डेट में जितने भी चाइनीज़ कंपनी है, चाहे वो रियलमी हो, आपका ओप्पो हो, वीवो हो, जो भी ब्रांड्स है वो इसी पॉलिसी को अपना कर मार्केट में 10 से 15 हज़ार की जो प्राइस सेगमेंट है उसमें लीडर बने हुए हैं। क्योंकि दोस्तों होता यह है कि जैसे मैं अपना एग्जांपल बताऊं तो जो जो मुझे स्पेसिफिकेशन चाहिए था इस फ़ोन में मुझे मिला, लेकिन मैं इसके प्रोसेसर से खुश नहीं हूँ। मुझे स्नैपड्रैगन का अगर प्रोसेसर मिलता तो ज़्यादा बेहतर होता। तो हो सकता है कि फ्यूचर में अगर Samsung F41s बोल के कोई फ़ोन लॉन्च कर दे और उसमें स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर दे दे तो वो लोग जो इनके प्रोसेसर के चलते इस मोबाइल को नहीं खरीद रहे थे वो इसे ख़रीदने भी लगेंगे। तो और दूसरी तरह से इससे प्राइस में क्या इफ़ेक्ट पड़ता है, क्यों वो फ़ोन सस्ता होता है? क्योंकि दोस्तों जब आप पर्टिकुलर, जैसे कि मान लीजिए मैंने आपको बताया कि एम थर्टी वन, तो एम थर्टी वन का जो बॉडी है, जो आपको ये बैक बोलिए या फ्रंट का पैनल बोलिए और इवन बैटरी जो इसका डिस्प्ले है, सेम डिस्प्ले कंपनी यूज़ कर रही है, तो वहाँ पे एक कॉस्ट कटिंग भी हो रहा है। कंपनी को अलग से F41 के लिए कुछ बनाना नहीं पड़ रहा है, वो एम थर्टी वन का ही उन्होंने उठाया और यहाँ पर 48 मेगापिक्सल के जगह में 64 का आपको रेयर कैमरा दे दिया और सामने में 32 मेगापिक्सल का भी कैमरा दे दिया और कुछ सॉफ्टवेयर ऑप्टिमाइजेशन के बाद इसे लॉन्च कर दिया। तो कंपनी का भी क्या होता है, इसमें कॉस्ट कटिंग हो जाता है और फ़ोन भी आपका सस्ता हो जाता है। ये पॉलिसी सैमसंग को मेरे हिसाब से बहुत पहले ही अपना लेनी चाहिए थी, क्योंकि जो 10 से 15 हज़ार का सेगमेंट आपने देखा है ऑलरेडी ये सारे चाइनीज़ कंपनी ही वहाँ पे लीड कर रहे हैं। और इस फ़ोन में ऑलमोस्ट आपको सभी काम के फीचर्स मिल जाते हैं, कैमरा भी इसका सही है। और अगर इस फ़ोन में कोई ड्रॉबैक है तो वो दोस्तों इसका प्रोसेसर ही है, क्योंकि 9611 जो प्रोसेसर है इसका थोड़ा पुराना हो चुका है। एक टाइम था जब ये पच्चीस हज़ार के मोबाइल में कंपनी ये प्रोसेसर देती थी। और एक दोस्तों मैंने कुछ रिव्यूअर को कहते हुए सुना कि अगर आप ये फ़ोन ले रहे हैं तो ये प्रोसेसर का फ़ोन लेने से आपको एक या दो साल के अंदर ही आपको फ़ोन हैंग करने लगेगा। तो दोस्तों ये बात सही है कि सैमसंग का फ़ोन में हैंगिंग इशू आता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि आपने ये फ़ोन लिया और just because of this processor ये फ़ोन आपका हैंग करने लगेगा। क्योंकि दोस्तों ये वही प्रोसेसर है जो आज से कुछ महीने पहले तक एक प्रीमियम फ़ोन सैमसंग के प्रीमियम रेंज के फ़ोन्स में आते थे और उस समय ये बिल्कुल ही सक्सेसफुल था और आज की डेट में भी ये प्रोसेसर उतना ही सक्सेसफुल है। हाँ, अगर आपको हैवी गेमिंग करनी है, हाई ग्राफिक्स गेम खेलने हैं, तब आप इस मोबाइल से दूर ही रहिए। क्योंकि मेरा जो पर्टिकुलर इस फ़ोन का बेसिक रिक्वायरमेंट था कि मुझे एक ऐसा फ़ोन चाहिए था जिसका बैटरी लॉन्ग लास्टिंग हो, जिसका कैमरा भी एक डिसेंट कैमरा हो, फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट हो, सैमसंग का सुपर एमोलेड का डिस्प्ले हो, और जो सबसे बड़ी बात थी कि मुझे एक पंद्रह हज़ार में एक ऐसा फ़ोन चाहिए था कि जो नॉन चाइनीज़ हो और उसमें सैमसंग जैसा एक ब्रांड इन्वॉल्व हो। दूसरा बात कि दोस्तों मैंने सैमसंग का एस सेवन एज और S eight plus phone use किया है, प्लस मैंने उसके कम दाम के भी फ़ोन यूज़ किए हैं। और अभी आज की डेट में जो मैं फ़ोन यूज़ कर रहा हूँ वो है Oppo Reno ten X zoom, जो कि एक चाइनीज़ मोबाइल है, और इसके पहले मैंने वन प्लस सिक्स भी यूज़ किया था। इन जो चाइनीज़ और जो ब्रांडेड फ़ोन में जो सबसे बड़ा डिफरेंस होता है दोस्तों, वो होता है सॉफ्टवेयर का। आपको जो पहले जो सैमसंग में वन टच विज यू आई आता था जो, और आज की डेट में अभी इसका यूआई अपडेट हो गया है, लेकिन इसका जो यूआई होता है, जो सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस होता है सैमसंग का, वो बहुत ही इन्हेंस होता है। उसका सॉफ्टवेयर बहुत ही इलेबोरेटेड होता है। उसकी जो कैमरा की पोस्ट प्रोसेसिंग बोलिए या फिर जितने भी फीचर्स वो कंपनी देती है वो पूरा पूरी बग फ्री होता है। उसमें एडिशनली कोई आपको कंपनी वहाँ पे ज़बरदस्ती कोई ऐप नहीं ठूसती है। तो कहने का मतलब ये है कि जो आपका यूज़र एक्सपीरियंस होता है स्पेशली सॉफ्टवेयर का, एक ब्रांडेड कंपनी का, चाहे वो सैमसंग का हो, एलजी का हो, और या फिर आप अगर एप्पल की तरफ जाते हैं तो वो आपको चाहे वो उसके आप साठ हज़ार के फ़ोन ले लीजिए या पंद्रह हज़ार का फ़ोन लीजिए, वो आपका सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस एक्सेलेंट होता है। तो दोस्तों मैं ये कहूँगा कि सैमसंग ने जो ये फ़ोन लॉन्च किया है ये बिल्कुल ही सही किया है। इस प्राइस दस से पंद्रह हज़ार की रेंज में ऐसे फ़ोन की ज़रूरत है। मैं चाहूँगा कि सैमसंग और भी ऐसे फ़ोन सिमिलर फ़ोन्स के स्पेसिफिकेशन में जो कि चेंज करके अगर लॉन्च करे तो इस सेगमेंट में भी सैमसंग भी एक दिन लीड करेगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।